स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 11 के रसायन विज्ञान अभ्यास पाँच में आज हम लोग पढ़ेंगे दाब ताप का नियम क्या है और एमान टान का नियम क्या है। पिछले भाग में हम लोग पढ़े थे बायल का नियम क्या है, चार्ल्स का नियम क्या है, गैस समीकरण क्या है। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहाँ से जा कर के उस भाग का वीडियो आप देख सकते हैं। तो आज इस भाग में जो हम लोग पढ़ेंगे दाब ताप का नियम क्या है, तो इसका जो नियम है बहुत ही क्या है, आसान है। बस यह सूत्र आपको याद रखना है, P जो है और ये चिन्ह को आप याद रखिएगा और ये T, इसी को जो हिंदी में बोल देंगे, माने सेंटेंस बना करके बोल देंगे ये क्या बना हुआ है, यही इसका क्या हो जाएगा, ताप दाब का क्या हो जाएगा, नियम हो जाएगा। तो यहाँ कहेंगे स्थिर आयतन, मतलब इसमें आयतन आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, स्थिर आयतन पर किसी गैस के निश्चित द्रव्यमान का दाब उसके परम ताप के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। मतलब ये चिन्ह का नाम क्या है, अनुक्रमानुपाती है। मतलब यह जो है दाब जो है किसके, ताप के क्या है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो अब इसका उत्तर लिख लेंगे, स्थिर आयतन पर किसी गैस का निश्चित द्रव्यमान का दाब उसके परम ताप के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। कितना आसान है, मतलब इसमें स्थिर आयतन है, मतलब आयतन दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए कहेंगे स्थिर आयतन पे किसी गैस का दाब उसके परम ताप के क्या है, अनुक्रमानुपाती होता है। किसका नियम कहलाएगा, दाब का नियम कहलाता है, या दाब ताप का नियम, या ईमान टान का नियम कहलाता है। जब इस चिन्ह को हटा देंगे तो P बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिखेंगे के टी और लिखेंगे जहाँ जहाँ के एक नियतांक है, जहाँ के क्या है, एक नियतांक है, जहाँ के क्या है, नियतांक है। अब के का मान कितना होता है, तो के बराबर जो है, अब यहाँ पे के का एक नियतांक है, ध्यान दीजिएगा। तो अब ये के बराबर कैसे निकाला जाएगा, तो क्या करेंगे, यहाँ पे टी को जो है नीचे भेज देंगे, टी जो नीचे चला जाएगा तो क्या बन जाएगा, पी बटा जो है टी बराबर क्या हो जाएगा, के हो जाएगा। इसमें किसको नीचे भेज दिए हैं, तो टी को जो है नीचे भेज दिए हैं, तो पी बटा टी बराबर क्या हो गया, के। अगर दो गैस के लिए बनाते हैं तो क्या बनेगा, तो लिखेंगे पी वन बटा क्या होगा, टी वन बराबर क्या हो जाएगा, पी टू बटा क्या हो जाएगा, टी टू हो जाएगा। ये कितने गैसों के लिए है, दो गैसों के लिए जो है यह सूत्र बन गया, पी वन बटा टी वन और पी टू बटा क्या हो जाएगा, टी टू। तो ये किसका सूत्र है, तो दाब ताप का नियम कहते हैं या एमानटान का नियम कहा जाता है। बहुत आसान है, जब ये के को हटाते हैं तब दो पदार्थ दो गैसों के लिए बनाएंगे तो क्या बनेगा, पी वन बटा टी वन और पी टू बटा टी टू। ये सूत्र कैसे बना है, अब इसका हम लोग निगमन करेंगे, ये सूत्र का निगमन कर लिया जाएगा, ये सूत्र कैसे बना है। तो अब यहाँ लिखेंगे दाब का जो सूत्र पढ़े हैं, दाब का सूत्र का निगमन, दाब का जो सूत्र बना है, दाब ताप का जो सूत्र बना है, सूत्र का क्या करेंगे, निगमन करेंगे। मतलब वो सूत्र कैसे बना, अब इसका निगमन करके बताया जाएगा। और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, नोट करते चलिए, जिससे आपका एक नोट्स भी क्या रहेगा, बनता रहेगा। तो अब यहाँ लिखेंगे पहले गैस के लिए, किस गैस के लिए, पहले गैस के लिए। तो पहले लिख देंगे यहाँ पर गैस के लिए, पहले गैस के लिए। तो पहले अगर गैस के लिए नियम लागू करेंगे तो क्या बनेगा, यहाँ पर पहले गैस के लिए क्या होगा, पी वन अनुक्रमानुपाती क्या बन जाएगा, ये टी वन। ये किसका नियम है, तो दाब का नियम है। और किस गैस के लिए लागू किया है, तो पहले गैस के लिए। जब इस चिन्ह को हटाएंगे तो क्या लिखेंगे, पी वन बराबर क्या हो जाएगा, के हो जाएगा। और यह क्या बनेगा, टी वन। टी वन को नीचे भेज देंगे, पी वन बटा क्या होगा, टी वन बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बनेगा के। तो बन गया समीकरण नंबर क्या, एक। समीकरण नंबर ये बना एक बन गया। तो समीकरण एक कैसे बना है समझ में आ गया होगा कि पी वन अनुक्रमानुपाती टी वन, जब ये चिन्ह को हटाए तो के टी वन, टी वन को नीचे भेज दिए तो पी वन बटा टी वन बराबर क्या हो जाएगा, के हो गया। अब यहाँ लिखेंगे दूसरे गैस के लिए, किस गैस के लिए अब लिखेंगे, दूसरे गैस के लिए, दूसरे गैस के लिए, दूसरे गैस के लिए। तो दूसरे गैस के लिए अब यहाँ नोट करेंगे तो क्या सूत्र बनेगा, तो यह बनेगा पी टू अनुक्रमानुपाती क्या बना, टी टू। माने पी टू जो है अनुक्रमानुपाती क्या हो जाएगा, टी टू हो जाएगा। अब पहले गैस के लिए क्या था, पी वन अनुक्रमानुपाती टी वन था। अब दूसरे गैस के लिए पी टू अनुक्रमानुपाती टी टू हो गया। अब इस चिन्ह को हटाएंगे तो क्या बनेगा, पी टू बराबर हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे के टी टू लिख लेंगे। तो अब टी टू को क्या करेंगे, नीचे भेज देंगे। तो अब टी टू जो हो जाएगा नीचे चला जाएगा, तो क्या बनेगा, पी टू बटा टी टू बराबर क्या बन गया, के। और ये बन गया समीकरण नंबर क्या बना, दो बन गया। तो अब समीकरण एक और समीकरण दो को ध्यान से जब देखेंगे तो समीकरण एक में जो है ये भी के है और समीकरण दो में भी क्या है, के है। तो समीकरण एक का मान समीकरण दो में रख सकते हैं या समीकरण दो का मान समीकरण एक में रख सकते हैं। तो यह लिख सकते हैं यहाँ पर समीकरण दो का मान जो निकला है, समीकरण दो का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण दो का मान किसमें रखेंगे, समीकरण एक में रखने पर। अब समीकरण एक में इसको रख लेंगे, समीकरण एक में रखने पर, तो अब समीकरण एक में रखेंगे तो क्या बनेगा रखने पर, तो अब यहाँ पे जो है के को हटा देंगे और उसके स्थान पे जो है पी वन टी वन जो था और के हट जाएगा, तो क्या बन जाएगा पी वन बटा टी वन बराबर, और के के जगह पे क्या लिखेंगे पी टू बटा टी टू। अब यहाँ का हो जाएगा पी टू बटा टी टू हो जाएगा, मतलब ये के के जगह पे जो है इस के के स्थान पे ये मान को क्या किया है रख लेंगे। तो पी वन बटा टी वन बराबर क्या हो जाएगा पी टू बटा क्या हो जाएगा टी टू। तो यह जो बना किसका सूत्र हो गया, दाब का सूत्र हो गया या ए मान टान का जो है सूत्र हो गया। तो समझ में आ गया होगा ये सूत्र का निगमन कैसे किया गया है। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में जरूर नोट कीजिए, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो अब हम लोग पढ़ेंगे ससंजक बल क्या होता है और आसंजक बल क्या होता है। तो पहले यहाँ हेडिंग को नोट कर लेंगे, ससंजक बल। ससंजक बल क्या है, बहुत आईएमपी है, यह कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है कि ससंजक बल क्या होता है और आसंजक बल क्या होता है। तो इसका उत्तर होगा बहुत ही आसान। एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच लगने वाले बल को ससंजक बल कहते हैं। एक ही पदार्थ मतलब उसमें जो पदार्थ रहेगा, एक ही पदार्थ के अणु के बीच जो लगने वाला बल होता है उस बल को क्या कहेंगे, ससंजक बल कहते हैं। तो यहाँ उत्तर इसका लिख लेंगे, एक ही, एक ही पदार्थ, एक ही पदार्थ, एक ही पदार्थ के अणु के बीच, एक ही पदार्थ के अणु के बीच, अणु के बीच लगने वाले बल को, बीच लगने वाले, लगने वाले, लगने वाले आकर्षण बल को, लगने वाले कौन सा बल को, आकर्षण बल को, आकर्षण बल को क्या कहते हैं, ससंजक बल कहते हैं। कितना आसान है ससंजक बल की परिभाषा, ससंजक बल कहते हैं, बल कहते हैं। इस अपने कॉपी में जरूर नोट कीजिए। क्या कहेंगे, एक ही पदार्थ के अणु के बीच लगने वाले आकर्षण बल को क्या कहेंगे, ससंजक बल कहते हैं। और जहां एक ही पदार्थ है वहां भिन्न भिन्न अगर पदार्थ हो जाए, भिन्न भिन्न पदार्थों के अणु के बीच में लगने वाले आकर्षण बल को क्या कहेंगे, असंजक बल कहते हैं। बस परिभाषा में थोड़ा सा अंतर है। तो अब हम लोग पढ़ेंगे असंजक बल। तो जैसे ससंजक पर बल पढ़े हैं उसी प्रकार जो है असंजक बल की परिभाषा है। तो असंजक बल की परिभाषा और ससंजक बल की परिभाषा में थोड़ा सा जो है अंतर है। तो असंजक बल क्या होते हैं, जो है अब यहाँ इनके बारे में भी समझेंगे आसंजक बल क्या है। तो कहेंगे भिन्न भिन्न पदार्थों के अणु के बीच, यहाँ लिखेंगे भिन्न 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 पदार्थों के बीच, भिन्न भिन्न पदार्थों के बीच बीच लगने वाले, बीच लगने वाले लगने वाले लगने वाले आकर्षण बल को, लगने वाले आकर्षण बल को बल को क्या कहेंगे? आसंजक बल कहते हैं, आसंजक बल कहते हैं। इसे दो बार पढ़िएगा, आपको परिभाषा क्या हो जाएगा? याद हो जाएगा। कितना आसान परिभाषा है, क्या कहेंगे? भिन्न भिन्न पदार्थों के बीच लगने वाले आकर्षण बल को आसंजक बल कहते हैं। मतलब यहाँ पदार्थ जो रहेगा वह भिन्न भिन्न पदार्थ रहेगा और भिन्न भिन्न पदार्थों के जो बीच में जो आकर्षण आकर्षण बल को ही क्या कहेंगे? आसंजक बल कहते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे सार्वत्रिक गैस नियतांक का मात्रक क्या होता है। सार्वत्रिक गैस नियतांक, सार्वत्रिक गैस नियतांक का जो है, नियतांक का मात्रक क्या है या इसकी इकाई क्या है। तो सार्वत्रिक गैस जो है नियतांक, सार्वत्रिक गैस नियतांक, या नियतांक लिख लीजिएगा, सार्वत्रिक गैस नियतांक। तो सार्वत्रिक गैस नियतांक का जो है मात्रक क्या होता है? तो सार्वत्रिक गैस नियतांक को किससे प्रदर्शित करते हैं? तो सार्वत्रिक गैस नियतांक को आर से प्रदर्शित करते हैं। तो कल के वीडियो में हम लोग पढ़े थे बायल और चार्ल्स के जब नियमों को संयुक्त किया गया था तो एक गैस समीकरण बना था। तो क्या था यह? पी वी बराबर क्या था? एन था, आर था, टी था। पी वी क्या था? एन आर टी था। अगर यहाँ पे एन आर टी को इधर लिख दें, या करके लिखेंगे एन आर टी बराबर क्या होगा? पी वी हो जाएगा। तो एन, अब यहाँ एन को और टी को जो है नीचे भेज देंगे क्योंकि हमको आर का जो है सूत्र बनाना है। तो आर बराबर क्या बनेगा? तो आर बराबर होगा पी वी बटा क्या हो जाएगा? पी वी बटा नीचे कौन कौन जाएगा? तो पी वी जो बटा क्या हो जाएगा? एन हो जाएगा और टी जो है नीचे चला जाएगा। तो ये किसका सूत्र बन गया? तो सार्वत्रिक गैस नियतांक का जो है यह सूत्र बन गया। अब यहाँ लिखेंगे आर का जो है मात्रक क्या होता है? तो आर का जो है मात्रक बराबर लिखेंगे, बराबर हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे पी वी बटा एन टी कोष्टक बंद करके लिखेंगे यहाँ पर का मात्रक हो जाएगा। अब यहाँ पी का मात्रक क्या है? पी का मतलब दाब, और दाब का मात्रक क्या होता है?
तो दाब का जो मात्रक होता है वह न्यूटन प्रति मीटर का स्क्वायर होता है। क्या होता है? न्यूटन होता है। और क्या होता है? मीटर का जो है स्क्वायर होता है। न्यूटन मीटर का स्क्वायर प्रति जो है आयतन। आयतन का क्या होता है? आयतन का जो है होता है मात्रक मीटर के ऊपर का घात होता है, तीन घात होता है। और बटा हो गया मोलो, मोलो की संख्या, यानी का नाम मोलो की संख्या, तो मोलो की संख्या मोल ही मात्रक होता है। और ताप का मात्रक क्या होता है? टी का मतलब ताप, ताप का मात्रक केल्विन होता है। क्या होता है? केल्विन। अब यहाँ पर जो है मीटर स्क्वायर है, मतलब मीटर यहाँ पे दो घात है और मीटर यहाँ तीन घात है, तो दो घात से जब इसको काट देंगे तो ऊपर जो है एक मीटर अभी बचा रहेगा। तो क्या बचेगा यहाँ पर लिखेंगे न्यूटन, न्यूटन हो गया और एक मीटर अभी ऊपर बचा ही है, तो क्या लिखेंगे? न्यूटन मीटर हो जाएगा। अब प्रति क्या होगा? प्रति मोल होगा और क्या हो जाएगा? मोल, और उसके बाद से बगल में क्या लिखेंगे? केल्विन हो जाएगा। तो इसका मात्रक क्या हो गया? न्यूटन मीटर प्रति मोल केल्विन। यह इसका दूसरा मात्रक मात्रक होगा। ये न्यूटन मीटर के जगह पे लिख सकते हैं जूल। क्यों? क्योंकि जो है यह किसका मात्रक है? कार्य का मात्रक न्यूटन मीटर होता है और जूल भी उसका मात्रक होता है, तो लिख सकते हैं जूल प्रति मोल, क्या लिख सकते हैं? मोल केल्विन। तो इसका मात्रक दो निकल गया। दोनों मात्रक को आप लोग याद रखिएगा। पहला क्या बताया है? न्यूटन मीटर प्रति मोल केल्विन, और दूसरा मात्रक हो जाएगा जूल प्रति मोल केल्विन। तो मात्रक जो निकाला गया है आप सभी विद्यार्थी सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे। यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। यदि चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो आज का पढ़ाई इतना ही रहेगा। अब मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।